तो तीसरा क्वेश्चन है, यदि Sine ए बराबर तीन बटा चार तो कॉस ए और टेन ए का मान परिकलित कीजिए। तो यहाँ पे एक इमेज बनाएंगे, ठीक है, ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है, ठीक है, जिसमें ए बी नहीं दिया हुआ है, ये तो निकालना ही है, ठीक है, और बी सी कितना दिया हुआ है, तीन सेंटीमीटर, ठीक है, बी सी कितना दिया हुआ है, तीन दिया हुआ है, ठीक है, तीन, और ए सी कितना है, चार दिया हुआ है। तो सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, ए बी निकालेंगे, ठीक है। तो ए बी निकालने से पहले हम लिख सकते हैं बी सी बराबर तीन, ठीक है, ए सी बराबर चार, ठीक है। तो ए बी हमें निकालना है, तो क्या होगा, ये कर्ण का स्क्वायर यानी चार का स्क्वायर माइनस आधार का स्क्वायर यानी बी सी का स्क्वायर, लेकिन हम कोण ए से ले रहा है इसलिए ये हो जाएगा क्या, पी हो जाएगा, ठीक है। यानी जो है एच का स्क्वायर यानी कर्ण का स्क्वायर माइनस लंब का स्क्वायर यानी तीन का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ चार का स्क्वायर माइनस तीन का स्क्वायर, ठीक है, चार का स्क्वायर कितना होता है सोलह माइनस तीन का स्क्वायर नौ, घटाएंगे तो कितना बचेगा, आ, सात बचेगा, ठीक है। तो ए बी कितना आ गया, रूट सात। तो यहाँ से हमें क्या निकालना है, कॉस ए। तो कॉस ए बराबर क्या होता है, बी बाई एच होता है। तो यहाँ से ए से लेंगे तो ये लंब है तो बी क्या होगा, ये होगा। अब बी कितना है, रूट सात आया है, एच चार है, तो क्या हो जाएगा रूट सात बटा में चार। दूसरा बात करें tan ए, तो tan थीटा बराबर क्या होता है, पी बाई बी होता है। पी कितना है, पी है तीन और बी कितना है, बी जो है रूट सात है। तो पी कितना हो गया तीन, अब बटा में रूट सात, ठीक है, तीन बटा में रूट सात। तो ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, चार नंबर क्वेश्चन, यदि पंद्रह कॉट ए बराबर आठ तो Sine ए और सेक ए का मान ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक इमेज बना लेंगे समकोण त्रिभुज, ठीक है। तो इस प्रकार से एक समकोण त्रिभुज बना लेना है, ठीक है। तो ये जो हो गया एक समकोण त्रिभुज हो गया। तो ए बी सी ये क्या है, समकोण त्रिभुज। और यहाँ पे क्या दिया हुआ है, पंद्रह कॉट ए बराबर आठ। तो हम कॉट ए बराबर क्या लिख सकते हैं, आठ बटा पंद्रह लिख सकते हैं। कॉट थीटा बराबर क्या होता है फार्मूला, कॉट थीटा बराबर होता है बी बटा पी होता है। तो बी कितना है, अब ए से ले रहा है तो ये पी है तो ये बी होगा, तो बी कितना है, बी है आठ और पी कितना है पंद्रह। तो हमें ए से निकालना होगा, ठीक है। तो ए सी निकालने के लिए ए सी बराबर क्या होगा फार्मूला, लंब का स्क्वायर यानी लंब इसमें क्या है, ये है लंब का स्क्वायर यानी बी सी का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर यानी ए बी का स्क्वायर। बी सी कितना है पंद्रह का स्क्वायर और प्लस ए बी कितना है आठ का स्क्वायर। पंद्रह का स्क्वायर कितना होता है दो सौ पच्चीस, आठ का स्क्वायर चौंसठ। ये दोनों का ऐड करते हैं तो कितना हो जाएगा दो सौ दो सौ पच्चीस प्लस में कितना करना है? चौंसठ। प्लस में कितना करना है? चौंसठ। तो इसको जोड़ते हैं तो नौ, और ये कितना हो जाएगा? छः दो आठ, और ये दो दो सौ नवासी कितना हो गया? दो सौ नवासी। दो सौ नवासी को क्या लिख सकते हैं? सत्रह गुने सत्रह लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। रूट में दो गो है सत्रह, तो एक बाहर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से बात करें ए सी, तो ए सी कितना आ गया? सत्रह आ गया। तो हम साइन ए ज्ञात करेंगे। साइन ए बराबर क्या होता है फार्मूला? पी बटा एच, पी कितना है? तो यहाँ से ए से लेंगे तो पी जो है ये है पंद्रह, और एच अभी निकाले हैं ए सी, ठीक है, यानी कितना है? सत्रह। अगर आगे हम बात करें सेक ए बराबर क्या होता है फार्मूला? एच बटा बी, एच कितना है? तो एच अभी निकाले हैं कितना है? सत्रह। अब बटा में बी कितना है? तो बी हम बात करें तो ये पी है तो ये बी है आठ। तो ये हो गया आपका आंसर।